दोस्तो तलाक के मामलों को देख कर कहा जा सकता है कि भारत दुनिया के दूसरे देशों के मुकाबले काफी भहतर इस्तिति में है लेकिन पिछले कुछ सालों में ये मामले भी बढ़ने लगे हैं दुनिया के सबसे विक्सित देश अमेरिका में जहां तलाक की दर 40% के करीब है वहीं बारत में ये 2% के नीचे है हाला कि पिछले कुछ सालों के आंखडों पर गौर किया जाए तो यहां भी ये रफ्तार बड़ी है रफ्तार तो बड़ी है लेकिन जो तलाक के लिए कारण सामने आ रहे हैं वो काफी चोकाने वाले हैं आई ये नजर डालते हैं ऐसे ही कुछ अजीब और गरीब रीजन्स के उपर जो मेरिड कपल लेकर आते हैं कोर्ट में जब उन्हें डैवोर्स चाहिए होता है पिछले दिनों मैसूर में एक हैरान करने वाली खबर आई जहाँ एक पती ने पतनी से इसलिए तलाक ले लिया क्योंकि उसकी पतनी सिर्फ और सिर्फ मैगी ही बनाती थी कोर्ट में पती ने कहा कि उसकी वाइफ को खाने में मैगी के सिवाए कुछ नहीं बनाना आता वो breakfast में भी मैगी बनाती है, lunch में भी मैगी बनाती है और रात को dinner में भी वही मैगी बनाती है इस case का नाम ही मैगी case रख दिया गया और आखिरकार इस case में दोनों का तलाक हो गया अब ये केस सुनने के बाद हमारी समझ में नहीं आ रहा कि हम आपसे दो मिनट में मैगी बनाने को कहें या दो मिनट का मौन धारन करने को कहें मुंबई में अदालत ने अपनी पत्नी से परिशान एक व्यक्ति को तलाक की अनूमती दे दी पती ने आरोप लगाया था कि उसकी पत्नी बेहत गुसेल और तानाशा किस्म की है और सेक्स के लिए कभी तरप्त ना हो सकने वाली इच्छा दिखाती है पती ने कहा कि 2012 में उसके विवा के बाद से बीवी ने उसे परिशान किया है उसने ये भी आरोप लगाया कि उसकी बीवी उसे अलग-अलग प्रकार की दवाएं दिलाती है और उसे शराप पीने के लिए भी विवश करती है पती ने आरोप लगाया कि वे उसे अननेचुर की मांग की कि वह भारतिय परिदान के बजाए शर्ट और पहंट पहनती है उसने अपनी याचिका में इस बात का भी उल्ले किया कि उसकी पत्नी ने तीन साल की शादी के दोरान एक बार सेक्स करने से मना कर दिया था फैमली कोर्ट ने तलाक को मंजूरी दे दी वहीं बॉंबे हाई कोर्ट ने इसे पलट दिया कोर्ट ने कहा के हम कुरूरता का दरवाजा इतना चोड़ा नहीं खोल सकते वरना इंडिया में हर छोटे छोटे मामलों में पती पत्नी तलाक लेने आएंगे और हमें सब को तलाक पड़ेगा रीजन नमबर फोर लिपिस्टिक पिछले दिनों लखनव में पत्नी की रोज रोज नई लिपिस्टिक की मांग से तंग आकर एक व्यक्ति ने केसर बाग इस्तित परिवारिक नयायाले में तलाक की अरजी लगाई शक्स ने फैमली कोर्ट से कहा कि उसकी पत्न होकर वे उससे अलग होना चाहता है कुछ साल पहले माराष्ट्र में एक मामला सामने आया जहां पती ने तलाक के लिए अरजी लगाई और कहा कि उसकी पत्नी रेगुलर पार्टियों में जाती है उसे तलाक चाहिए लेकिन कोर्ट की ओर से इसकी इजादत नहीं मिली पहले एक married couple उनके पास divorce की अरजी लेकर आया था दोनों ही IT professionals थे और दोनों की उम्र लगबग 20 से 30 साल के बीच में थी दोनों की arrange marriage हुई थी और उनकी life में सब कुछ बढ़िया चल रहा था लेकिन जब 2014 के लोग सभा चुनाव होने थे तब पती मोधी जी को support कर रहे थे और उनकी जो पत्निया वो केजरी वाल की fan थी और 2014 के election के बाद जब बीजेपी पार्टी जीती तो पती ने अपनी बीवी को टॉंट मारना स्टार्ट कर दिया क्योंकि उनकी political party ने खराब performance दी थी elections में ये तानों का सिलसिला इतना बढ़ गया कि दो महीने के अंदर ही husband और wife दोनों divorce का case लेकर court में पहुंच गए अब अगर ऐसे अजीब और गरीब कारणों पर तलाक होने लगे तो वाकई में हर दूसरे घर में तलाक होना निश्चित है marriage counselor डॉक्टर राजन भोसले बताते हैं कि काफी बार जो couples होते हैं उनके बीच में आपस में काफी सारे serious कारण होते हैं जो वो अपने parents को भी नहीं बताते और दूसरों को भी नहीं बताते और वो ऐसे fall took के excuses लेकर आते हैं जिससे उनको divorce मिल जाए